आलो फ्राइट नानीमा रेसिपीस में आप सबका स्वागत है आज हम बना रहे हैं गर्बियों का स्पेशल डिरिंक आम पन्ना आए बनाते हैं आम पन्ना बनाने के लिए दो कच्चे आम धोकर हम ले लेंगे मैंने इसको साबुती उबलने रख दिया है क्योंकि इसमें इसके काटके उबालके भी बना सकते हैं दोमनट उबालने के बाद यह इस तरह से दिखेंगे यह थोड़े ठंडे हो जाए तो इनको इस तरह से छील कर और इनका गूदा निकाल लेंगे गर्मियों में आम सबको बहुत पसंद होते हैं यह कच्चे आम का मपन्ना बना रहे हैं य यह लू से बचाता है हमें और हमारे इम्मिनिटी सिस्टम को बहुत सही रखता है और यह हमें बीमार होने से बचाता है आप गर्मियों में जब भी बाहर जाए तो यह कच्चे आम का पढ़ना पी कर जाए और आकर भी आप पी सकते हैं यह कच्चे आम झील कर हमने इसका गूदा अलग कर लिया है अब आम पढ़ना बनाने के लिए इसकी चाशनी बना लेते हैं एक कडाई लेंगे उसमें आदा किलो शक्कर डाल देंगे और आदा गलास पानी डाल देंगे अब चीनी गुलने तक इसको चम्मा से हिलाते रहें अब हम घैस बंद कर देंगे अब मिक्सी का जार ले लेंगे उसमें एक बॉल बरके पुदीना डाल देंगे जो कि मैंने दोके रखा हुआ है गयम्यों में पुदीना बहुत ही बड़ी होता है पेड़ को ठंडक देता है पहले हम पुदीने को मिक्सी में डाल कर चला पिर इसमें यह आम का निकलावा गूदा डाल देंगे अब जाय में एक चमच सफीद नमक आदा चमच काला नमक दो चमच जीरा बुना हुआ पाउडर आदा चमच काली मिर्च डाल देंगे अब इन सब को मिक्सी में चला कर जो हमने चाशनी तयार किये उसमें डाल देंगे अब इसको थोड़ा उबाल लेंगे अब ये थोड़ी दिर उबलने के बाद तयार हो चुका है अब इस स्टेज पर हम दो नेबू काट कर इसमें डाल देंगे नेबू डालने से इसमें खटा पन आता है और नेबू के विटामिन से सारे इसमें उबलने से आजाते है थंड़ा होने के बाद कड़ाई से इसको निकाल लेंगे सेव करने के लिए गिलास में थोड़ा थोड़ा आम पन्ना डाल लेंगे इसको सोड़ा के साथ और पानी के साथ दोनों तरह से बना के पी सकते हैं मैं दो गिलास सोड़ा के बना रही हूँ जैसे आप देख सकते हैं और इसमें दो गलास पानी के साथ बना रही हूँ अब मैं इसमें थोड़ी थोड़ी बूंदी डाल रही हूँ आम पन्ने के फायदे के साथ अगर हम बूंदी के साथ इसको सेर करते हैं तो इससे पेट बढ़ा हुआ रहता है इसमें उपर से थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल दीजिए और गर्मियों में लीजिए लाज जवाब आम पनने का स्वाथ इसको एक बार बना कर आप स्टोर करके रख सकते हैं ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा हैल्दी है आप इसको एक बार जरू ट्राइ कीजिए आप भी पीजिए अपनी फैमिली, फ्रेंट्स और रिलेटिव्स को पलाईए और कमेंट्स में बताईए कैसा लगा मेरे चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू